इंजीनियर, स्वागत है आप सबका एक बार फिर से Diploma holders पर। आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं एयरपोर्ट की तरफ से Diploma और बी बी टेक वालों के लिए वैकेंसी आई हुई है। यहाँ पर आपकी जूनियर इंजीनियर और असिस्टेंट इंजीनियर पोस्टों पर वैकेंसी है। लगभग सभी ब्रांचों को यहाँ पर एलिजिबल किया गया है। यहाँ पर Civil, इलेक्ट्रिकल और मैकेनिकल इंजीनियर एलिजिबल रहेंगे। आपकी डायरेक्ट भर्ती रहेगी, कोई भी एग्ज़ाम नहीं होगा, ना तो यहाँ पर कोई आपकी एग्जामिनेशन फ़ीस लगेगी। ऑल ओवर इंडिया के कैंडिडेट यहाँ पर अप्लाई कर पाएंगे। बाकी की जानकारी हम आगे की वीडियो में डिस्कस करेंगे। उससे पहले आप वीडियो को लाइक कर दें और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें ताकि रेगुलर फॉर्म में आपको जॉब्स अपडेट मिलते रहें। इसके साथ ही आप टेलीग्राम चैनल और व्हाट्सएप ग्रुप को भी ज्वाइन कर लीजिए, लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। हम हैं इनके ऑफिशियल नोटिस पर। जॉब बेसिकली आपकी लुधियाना हलवारा एयरपोर्ट के लिए निकाली गई है। यहाँ पर आपकी आठ अलग अलग पोजीशंस पर वैकेंसी है। बात करें आपकी वैकेंसी डिटेल के बारे में, यहाँ पर आपकी किस पोजीशंस पर वैकेंसी रहेगी, टोटल नंबर ऑफ पोस्टें आपकी यहाँ पर क्या रहने वाली हैं, एजुकेशनल क्वालिफिकेशन आपसे यहाँ पर क्या मांगी गई है, कितना आपके पास एक्सपीरियंस होना चाहिए और सैलरी यहाँ पर आपको कितनी मिल जाएगी। सबसे पहली वैकेंसी यहाँ पर आपकी रहने वाली है प्रोजेक्ट हेड के लिए और दो नंबर और तीन नंबर की वैकेंसी यहाँ पर आपकी इंजीनियर और असिस्टेंट इंजीनियर्स के लिए रहने वाली है और लास्ट की तीन वैकेंसी यहाँ पर आपकी रहने वाली है जूनियर इंजीनियर पोस्ट पर और इसके बाद वाली वैकेंसी आपकी रहने वाली है लेब असिस्टेंट और सर्वेयर के लिए। अगर आपने बी बी टेक या फिर Diploma किया है Civil, इलेक्ट्रिकल या फिर मैकेनिकल इंजीनियरिंग में, आप यहाँ पर अप्लाई कर पाएंगे। लेकिन इन सभी पोस्टों में अप्लाई करने के लिए आपके पास एक्सपीरियंस होना चाहिए। पहली वैकेंसी यहाँ पर आपकी रहने वाली है प्रोजेक्ट हेड के लिए, आपकी एक पोस्ट पर वैकेंसी है। जिन लोगों ने बी बी टेक किया है Civil इंजीनियरिंग में, वो लोग यहाँ पर एलिजिबल रहेंगे और इस पोस्ट में अप्लाई करने के लिए मिनिमम आपके पास टेन ईयर का वर्क एक्सपीरियंस होना चाहिए। इसमें से तीन ईयर का एक्सपीरियंस आपके पास होना चाहिए रनवे पेमेंट एग्जीक्यूशन का। अगली वैकेंसी यहाँ पर आपकी रहने वाली है इंजीनियर और असिस्टेंट इंजीनियर के लिए। टोटल आपकी तीन पोस्टों पर वैकेंसी है। अगर आपने बी बी टेक किया है Civil इंजीनियरिंग में, आप यहाँ पर अप्लाई कर पाएंगे। यहाँ पर आपसे टोटल पाँच साल का वर्क एक्सपीरियंस मांगा है, जिसमें दो साल का एक्सपीरियंस आपके पास होना चाहिए रिजिड या फिर फ्लेक्सिबल पेमेंट वर्क एग्जीक्यूशन का। अगली वैकेंसी यहाँ पर आपकी रहने वाली है इंजीनियर और असिस्टेंट इंजीनियर के लिए, आपकी एक पोस्ट पर वैकेंसी है। अगर आपने बी बी टेक किया है Civil इंजीनियरिंग में, आप यहाँ पर अप्लाई कर पाएंगे। इस पोस्ट में भी अप्लाई करने के लिए टोटल आपके पास पाँच साल का वर्क एक्सपीरियंस होना चाहिए, उसमें से दो साल का वर्क एक्सपीरियंस होना चाहिए पेमेंट वर्क एग्जीक्यूशन का।
अगली वैकेंसी यहाँ पर आपकी रहने वाली है जूनियर इंजीनियर के लिए। टोटल आपकी दो पोस्टों पर वैकेंसी है। जिन लोगों ने Diploma किया है Civil इंजीनियरिंग में वो लोग यहाँ पर अप्लाई कर पाएंगे। यहाँ पर भी आपसे टोटल पाँच साल का वर्क एक्सपीरियंस मांगा है, जिसमें दो साल का वर्क एक्सपीरियंस होना चाहिए रिजिड पेवमेंट वर्क एग्जीक्यूशन का। अगली वैकेंसी यहाँ पर आपकी रहने वाली है जूनियर इंजीनियर के लिए। टोटल आपकी तीन पोस्टों पर वैकेंसी है। अगर आपने Diploma किया है Civil इंजीनियरिंग में आप यहाँ पर अप्लाई कर पाएंगे। यहाँ पर भी आपसे टोटल पाँच साल का वर्क एक्सपीरियंस मांगा है, लेकिन इसमें दो साल का वर्क एक्सपीरियंस आपके पास होना चाहिए फ्लेक्सिबल पेवमेंट वर्क का। नेक्स्ट वैकेंसी भी आपकी रहने वाली है जूनियर इंजीनियर के लिए। आपकी एक पोस्ट पर वैकेंसी है। अगर आपने Diploma किया है मैकेनिकल इंजीनियरिंग में या फिर इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग में आप यहाँ पर अप्लाई कर पाएंगे। मिनिमम आपके पास फाइव ईयर का वर्क एक्सपीरियंस होना चाहिए, जिसमें से दो साल का वर्क एक्सपीरियंस आपके पास होना चाहिए फ्लेक्सिबल पेवमेंट वर्क का। अगली वैकेंसी यहाँ पर आपकी रहने वाली है लेब असिस्टेंट के लिए और टोटल आपकी दो पोस्टों पर वैकेंसी है, जिसमें से एक वैकेंसी आपकी रहने वाली है कंक्रीट एंड बिटुमिनस के लिए। जिन लोगों ने Diploma किया है वो लोग यहाँ पर अप्लाई कर पाएंगे और इस पोस्ट में भी अप्लाई करने के लिए मिनिमम आपके पास फाइव ईयर का वर्क एक्सपीरियंस होना चाहिए, जिसमें से दो साल का वर्क एक्सपीरियंस आपका testing related to pavement work से होना चाहिए। लास्ट वैकेंसी यहाँ पर आपकी रहने वाली है सर्वेयर के लिए। टोटल आपकी दो पोस्टों पर वैकेंसी है। जिन लोगों ने आईटीआई या फिर Diploma किया है सर्वे में या फिर Civil इंजीनियरिंग में वो लोग यहाँ पर अप्लाई कर पाएंगे और इस पोस्ट में भी अप्लाई करने के लिए मिनिमम आपके पास फाइव ईयर का वर्क एक्सपीरियंस होना चाहिए। अगर आपने Diploma या बी बी टेक किया है इन ब्रांचों में, आप इसके लिए इंटरेस्टेड होते हैं, एलिजिबल होते हैं, तो इसके लिए आपको करना क्या है, आपको अपना अपडेटेड सीवी लेना है, उसके साथ में आपके जितने भी ज़रूरी डॉक्यूमेंट हैं उन सबको लेना है, सेल्फ टेस्ट करना है, एक सिंगल पीडीएफ तैयार करनी है और आपको भेज देना है इनकी ऑफिशियल ईमेल पर। और इसके साथ ही आप लोगों को यहाँ पर सब्जेक्ट लाइन में लिख देना है कि आप यहाँ पर किस पोस्ट के लिए अप्लाई कर रहे हैं। बात करें आपकी एज लिमिट के बारे में, तो इस पोस्ट में अप्लाई करने के लिए मिनिमम एज आपकी 18 साल होनी चाहिए और मैक्सिमम एज यहाँ पर आपकी 32 साल रहने वाली है। और तो जो लोग भी इनके एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया को पूरा करते हैं आप लोग यहाँ पर अप्लाई कर दीजिए। और सैलरी के बारे में इन्होंने बताया है कि सैलरी यहाँ पर जो है, जो भी इंडस्ट्री नॉर्म है इनका, उसके अनुसार मिलने वाली है। अभी के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो को पूरा देखने के लिए आप सबका thank you, शुक्रिया। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। Civil इंजीनियरिंग के सबसे ज़्यादा जॉब्स अपडेट पाने के लिए चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें।